दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का Civil tech channel में। आज हम लोग civil engineering के PREVIOUS YEAR QUESTION को डिस्कस करने जा रहे हैं, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पोर्टेंट Questions हैं। यह वीडियो का पहला पार्ट है। ये हमारा WhatsApp Group Number है और नीचे Telegram Channel का लिंक दिया गया है। आप इन दोनों पर मैसेज करके हमारे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हम समय-समय पर civil engineering से संबंधित पीडीएफ व उनके वीडियो प्रोवाइड कराते रहते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। 101 नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है the line passing through the point of zero declination is known as. क्या कह रहा है? कह रहा है कि जीरो डिक्लाइनेशन से पास होने वाली लाइन को क्या कहते हैं? तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बी, एगोनिक लाइन कहते हैं। क्या कहते हैं? एगोनिक लाइन कहते हैं। 102 नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है कि when the differential levelling is done in order to connected या connect a benchmark to the starting point of the alignment of any road, railway, canal project, it is called. क्या कह रहा है? कह रहा है कि व्हेन द डिफरेंशियल लेवलिंग, जब डिफरेंशियल लेवलिंग इज डन किया जाता है, कहाँ किया जाता है? In order to connect a benchmark, benchmark से कनेक्टेड है। कह रहा है कि the starting point to the of the alignment of any road, railway, canal project, इस तरह के जो प्रोजेक्ट होते हैं उनके अलाइनमेंट के लिए कह रहा है कि इट इज़ कॉल्ड, ये कौन सी लेवलिंग कहलाता है ये आपको बताना है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उसे फ्लाई लेवलिंग कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? फ्लाई लेवलिंग कहते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन दिया है, 103 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि contour lines meeting at a point indicate. क्या कह रहा है? जो कंटूर लाइनें होती हैं वो मीटिंग करती हैं, यानी मीटिंग एट ए पॉइंट, जिस पॉइंट पर मिलती हैं वो इंडिकेट करता है। क्या इंडिकेट करता है? उसे वर्टिकल क्लिफ कहते हैं। ए वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। तो 106 नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है the timber piece whose width and thickness exceed 50 M M but are less than 200 M M in the length is called. क्या दिया है? कह रहा है कि टिम्बर पीस यानी टिम्बर का वह टुकड़ा, हुज विड्थ जिसका जो है क्या चौड़ाई और थिकनेस क्या होती है, एक्सीड 50 एम एम यानी 50 एम एम से अधिक होता है, बट आर लेस देन यानी कम होता है, क्या कम होता है? 200 एम एम, ये 200 एम एम से कम होता है इन लेंथ, लेंथ जो होता है वो 200 एम एम से कम होता है, तो उसे क्या कहते हैं? उसको कहते हैं स्कैटलिंग। क्या कहते हैं? स्कैंटलिंग कहते हैं। सी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। कहने का मतलब क्या है कह रहा है कि टिम्बर का ऐसा टुकड़ा जिसकी विड्थ और क्या बोलते हैं थिकनेस आपका जो है वो 50 एम mm से अधिक है, लेकिन जो उसकी लेंथ है वो 200 सौ एम से कम होती है, तो उस टिम्बर पीस को क्या कहते हैं, उसको स्कैंटलिंग कहते हैं। आपका 106 का सी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 107 नंबर क्वेश्चन दिया है। 107 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है द ग्लास आर्टिकल्स, क्या दिया है, ग्लास आर्टिकल्स आफ्टर मैन्युफैक्चर्ड, यानी मैन्युफैक्चरिंग करने के बाद जो ग्लास का आर्टिकल्स होता है are to be cool down slowly and gradually, यानी क्या है उसको स्लोली और ग्रेजुअली क्या करते हैं, कूल डाउन यानी ठंडा करते हैं। तो कह रहा है the process of slow and homogeneous cooling of glass articles is known as, कह रहा है कि जो स्लो और होमोजीनियस कूलिंग करने का जो प्रोसेस होता है ग्लास आर्टिकल का, इसको किस नाम से जाना जाता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, उसे एनीलिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, एनीलिंग कहते हैं। ए वाला आंसर आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 108 नंबर क्वेश्चन दिया है। 108 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि when the final coat of the paint has not sufficient opacity, क्या दिया, कह रहा है जो final coat of the paint है, यानी पेंट का फाइनल कोट है वो क्या होता है, has not sufficient opacity the background is the clearly seen, यानी बैकग्राउंड क्या होता है स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। तो कह रहा है कि दिस इज नोन एज, तो इसे क्या कहते हैं, इसे ग्राइंडिंग कहते हैं। आपका ए वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 109 नंबर क्वेश्चन दिया है। 109 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि following is not the process involved in the fabrication of the articles of the plastic, यानी क्या दिया है, प्लास्टिक के आर्टिकल के फैब्रिकेशन में इनमें से कौन सा प्रोसेस इन्वॉल्व नहीं होता है। तो ये आपका जो है यहाँ पर डी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। टेम्परिंग जो होता है इन्वॉल्व नहीं होता है, यानी लेमिनेटिंग हो गया, ब्लोविंग हो गया, कैलेंडरिंग हो गया, ये सब क्या होते हैं, ये इन्वॉल्व होते हैं और आपका टेम्परिंग जो होता है वो इन्वॉल्व नहीं होता है। 109 का डी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपका 110 नंबर क्वेश्चन दिया है। 110 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है the per porcelain contain 70 to 90 percent silicate of the magnesia. कह रहा है किसमें क्या होता है, 70 टू 90 परसेंट जो है मैग्नीशिया का सिलिकेट होता है, यानी मैग्नीशिया का सिलिकेट होता है, ये आपको बताना है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। उसको स्टेरिक कहते हैं, क्या कहते हैं, स्टेटिक कहते हैं। एक सौ दस का डी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 111 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। 111 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि the in the excess make the cement unsound and cause the cement to expand and disintegrated. क्या दिया है, अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है किसकी अधिकता से सीमेंट जो होता है वो अनसाउंड हो जाता है और सीमेंट में क्या होता है, एक्सपेंड और डिसइंटीग्रेशन की जो है कंडीशन उत्पन्न हो जाती है। तो किसकी अधिकता से होता है? तो आपका हो जाएगा करेक्ट आंसर डी, लाइम के एक्सेस से होता है। क्या होता है? लाइम के एक्सेस से सीमेंट अनसाउंड होता है और सीमेंट क्या होता है? एक्सपेंड और डिसइंटीग्रेटेड होने लगता है। आगे दिया हुआ आपका 112 नंबर क्वेश्चन। तो 112 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है? 112 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि are used to finish the concrete surface such as the bridge, floor, road slab, station platform E T C. क्या कह रहा है? कह रहा है इसमें से कौन से वाइब्रेटर का हम यूज करके क्या करते हैं, कंक्रीट को फिनिश कर, कंक्रीट के सरफेस को फिनिश करते हैं। जैसे कि मान लीजिए क्या है आपका ब्रिज फ्लोर हो, रोड का स्लैब हो, स्टेशन प्लेटफार्म हो, इन सब के लिए हम कौन से वाइब्रेटर का यूज़ करते हैं? तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बी, यहाँ पर सरफेस वाइब्रेटर का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? सरफेस वाइब्रेटर का यूज़ करते हैं। 112 का बी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपका 113 नंबर क्वेश्चन दिया है। 113 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि in the case of the big project, यानी बड़े प्रोजेक्ट के केस में a contain amount of the extent of about 1.5% to 2% of the estimated cost is provided in the estimate as. मतलब क्या है? मतलब सीधा ये कह रहा है कि किस केस में, किस इस्टेब्लिशमेंट के केस में जो टोटल अमाउंट होता है उसका 1.5% से लेकर 2% के बीच में रखा जाता है। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर ए, उसको बोलते हैं वर्क चार्ज्ड इस्टेब्लिशमेंट। क्या होता है? डब्ल्यू सी इस्टेब्लिशमेंट के केस में क्या होता है कि जो इसकी मात्रा होती है वो डेढ़ से लेकर दो परसेंट के बीच में रखी जाती है टोटल एस्टिमेट का। टोटल एस्टिमेट का डेढ़ से दो परसेंट के बीच में रखते हैं। 113 का ए वाला आंसर क्या हो जाएगा आपका? करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 114 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो 114 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है? कह रहा है कि in the rate analysis, rate analysis में क्या होता है, unit of measurement Indian W C size five eighty M M, क्या दिया? फाइव एट जीरो यानी पाँच सौ अस्सी एम एम की साइज़ के लिए क्या दिया हुआ है? कह रहा है कि रेट एनालिसिस में इंडियन डब्ल्यू सी का जो मेजरमेंट करने की यूनिट क्या होगी अगर उसकी साइज पाँच सौ अस्सी एम एम की है, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा, उसको नंबर में काउंट करते हैं, बी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 115 नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है क्या कि the certain amount such as water supply fitting, sanitary fitting, door and window fitting E T C. क्या दिया है? कह रहा है कि certain amount such as water supply fitting, यानी कुछ अमाउंट जिसका जैसे कि वाटर सप्लाई फिटिंग हो गया, सैनिटरी फिटिंग हो गया, डोर एंड विंडो फिटिंग हो गया, इस तरह के जो फिटिंग्स होते हैं उनके लिए कह रहा है कि are to be decided, decide किया जाता है बाय द आर्किटेक्ट, आर्किटेक्ट के द्वारा in the consultation with the with his client at the some future date, कुछ फ्यूचर डेट के लिए। आगे दिया है कि the detail of the such Item are not worked out at the time of the inviting tenders but for the excavation of such items a lump sum amount of put up in the bill of the quantities, this amount is known as. क्या दिया हुआ है? अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि कुछ अमाउंट जैसा कि आपका होता है वाटर सप्लाई फिटिंग हो गया, सैनिटरी फिटिंग हो गया, डोर एंड विंडो फिटिंग हो गया, इस तरह के जो फिटिंग्स होते हैं उनके लिए क्या होता है, आर्किटेक्ट के द्वारा डिसाइड किया जाता है। क्या डिसाइड करते हैं, in the consultation with his client, अपने क्लाइंट के साथ में, कि at the some future date, कुछ फ्यूचर डेट पर क्या होता है कि detail of the such item, इस प्रकार के जितने भी आइटम्स होते हैं उनका जो डिटेल होता है are not worked out at the time of inviting tender, यानी जब टेंडर को इनवाइट कर रहे होते हैं तो उस समय जो है इसका जो है क्या बोलते हैं आप एस्टिमेट डिसाइड नहीं करते हैं। आगे दिया है कि बट फॉर द एक्सक्यूटिव या एक्सक्यूशन ऑफ सच आइटम, इस प्रकार के जो आइटम्स होते हैं उनको हम लमसम अमाउंट में रख लेते हैं। कब? जब हम किसी भी बिल की क्वांटिटी निकाल रहे होते हैं तो। तो कह रहा है इस तरह के अमाउंट को हम क्या कहते हैं, तो ये अमाउंट कहलाता है आपका प्राइम कोड। क्या कहलाता है? प्राइम कोड कहलाता है। 115 का ए वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 116 नंबर क्वेश्चन दिया है, तो 116 नंबर क्वेश्चन में अच्छा क्वेश्चन दिया है, कह रहा है कि surface tension is expressed in, यानी सरफेस टेंशन की यूनिट क्या होती है ये आपसे पूछ रहा है। करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा, न्यूटन पर मीटर होता है। क्या होता है? न्यूटन पर मीटर होता है। 116 का ए वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 117 नंबर क्वेश्चन दिया है। 117 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है the scale effect in the model can be, क्या दिया है कि जो स्केल होता है वो इफेक्ट्स प्रभावित करता है in the model can be, किसमें होता है, तो आपका सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा, बोथ पॉजिटिव एंड निगेटिव। क्या होता है, पॉजिटिव और निगेटिव दोनों होता है। एक सौ सत्रह का सी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। 118 नंबर क्वेश्चन दिया है। 118 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि the is the square root of the ratio inertia force and pressure force. क्या दिया है, कह रहा है कि किसका रेशियो का स्क्वायर रूट होता है, किसका, कह रहा है इनर्शिया फोर्स और प्रेशर फोर्स, ये इन दोनों का जो रेशियो का स्क्वायर रूट क्या कहलाता है, तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, ऑयलर नंबर कहते हैं। ऑयलर नंबर क्या होता है, इनर्शिया फोर्स अपान में प्रेशर फोर्स होता है। 118 का सी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 119 नंबर क्वेश्चन दिया है। 119 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि the momentum correction factor beta, momentum correction factor जो होता है beta is used in the account for, क्या कह रहा है कि हम जो मोमेंटम करेक्शन फैक्टर बीटा होता है इसको हम कहाँ यूज में लाते हैं, तो करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा, non uniformly distribution of the velocities at the inlet and outlet section. क्या दिया है, non uniform distribution of velocities at the inlet and outlet section पर होता है। 119 का सी वाला आंसर ये क्या हो जाएगा यहाँ पर, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 120 नंबर क्वेश्चन दिया है। 120 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि a flow net is a graphical representation of the stream line and equipotential line such that these line, क्या होता है, क्या कह रहा है, कह रहा है कि फ्लो नेट, एक फ्लो नेट में फ्लोनेट जो होता है वो क्या होता है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, किसका होता है, स्ट्रीम लाइन और इक्विपोटेंशियल लाइन का। तो कह रहा है सच दैट दीज लाइन, ये लाइनें क्या होती हैं, ये लाइनें इंटरसेक्ट यानी एक दूसरे को काटती हैं, ईच अदर एक दूसरे को काटती हैं, आर्थोगोनली, क्या दिया आपका, कर्वी लीनियर स्क्वायर, क्या दिया है, कर्वी लीनियर स्क्वायर के रूप में जो है एक दूसरे को क्या करती हैं, इंटरसेक्ट करती हैं। 120 का ए वाला आंसर क्या हो जाएगा आपका, करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपका 121 नंबर क्वेश्चन दिया है, तो 121 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि in open channel the specific energy is, किसी भी ओपन चैनल में जो स्पेसिफिक एनर्जी होती है क्या होती है वो, करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। The total energy measured with respect to the channel bottom which is taken as the datum. क्या दिया हुआ, अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा कि जो टोटल एनर्जी होती है वो मेजर की जाती है with respect to the channel bottom which is taken as the datum, यानी 121 का सी वाला आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका 122 नंबर क्वेश्चन दिया है। 122 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि the boundary layer exist in which of the following. क्या दिया है कि जो बाउंड्री लेयर होता है वो एग्जिस्ट करता है किसमें, यानी किस फ्लूइड में जो है ये एग्जिस्ट करता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। फ्लो ऑफ रियल फ्लूइड क्या होता है, फ्लो ऑफ रियल फ्लूइड होता है। 122 के ए वाला आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका 123 नंबर क्वेश्चन दिया है। 123 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कह रहा है कि द ड्रैग एंड लिफ्ट, क्या दिया, the drag and lift force experienced by an object placed in a fluid stream are due to. अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है कि ड्रैग एंड लिफ्ट फोर्स जो होता है वो experienced by an object placed in a fluid stream are due to, किसके कारण होता है ये, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सी, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रेशर एंड वेलोसिटी होता है, क्या होता है, प्रेशर एंड वेलोसिटी होता है। 123 का सी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपका 124 नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है कि in the case of turbulent flow, turbulent flow के केस में जो लॉस ऑफ हेड होता है इज अप्रॉक्सीमेटली प्रपोजनल होता है, किसके प्रपोजनल होता है, तो ये आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, वेलोसिटी के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रपोजनल होता है। क्या होता है, कह रहा है कि टर्बुलेंट फ्लो के केस में जो लॉस ऑफ हेड होता है वो क्या होता है, वो अप्रॉक्सीमेटली प्रपोजनल होता है, किसके प्रपोजनल होता है, वेलोसिटी के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रपोजनल होता है या अप्रॉक्सीमेटली प्रपोजनल होता है। 124 का डी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 125 नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है कि are those which are capable of working under the head head less than thirty metre. क्या दिया है, कह रहा है कि किस केस में जो होता है आपका which are capable of working under the head less less than thirty metre, यानी थर्टी मीटर से कम हेड पर क्या बोलते हैं, कौन सी टरबाइन जो होती है क्या होती है, वो वर्केबल होती है। ठीक है, ये पूछ रहा है आपसे, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। जो लो हेड टरबाइन होती है आर those which, ये ऐसी टरबाइन होती है जो कि कैपेबल होती है किसके लिए, वर्किंग के लिए under the head less than thirty metre. तो 125 का ए वाला आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 126 नंबर क्वेश्चन दिया है, इसमें कह रहा है कि the method used for the estimating missing the rainfall is, क्या दिया है क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि वह मेथड बताइए जो हम यूज करते हैं, किसके लिए यूज करते हैं, फॉर द एस्टिमेटिंग, एस्टिमेटिंग करने के लिए मिसिंग द रेनफॉल इज क्या कहलाता है, उसे कहते हैं नॉर्मल रेशियो मेथड। क्या कहते हैं उसे, उसे नॉर्मल रेशियो मेथड कहते हैं। ए वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। इसके बाद आपका 127 नंबर क्वेश्चन दिया है। 127 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि the discharge per unit draw down at a well is known as, क्या दिया, discharge per unit draw down at a well is known as क्या कहलाता है, उसे कहते हैं स्पेसिफिक कैपेसिटी। सी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 128 नंबर क्वेश्चन दिया है। 128 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि इज डिफाइन एज, यानी इसमें से किसको हम डिफाइन करते हैं, as the amount of irrigation water, amount of irrigation water के रूप में that is required to meet the evapotranspiration need to the crop during its full growth. अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा है इसमें से हम किसको डिफाइन करते हैं, किस लिए, किस लिए डिफाइन करते हैं, अमाउंट ऑफ इरिगेशन वाटर, यानी इरिगेशन वाटर के अमाउंट के रूप में डिफाइन करते हैं, जो कि दैट इज रिक्वायर्ड क्या होती है, रिक्वायर्ड होती है to meet, to meet the evapotranspiration need of the crop during its full growth. क्या कहलाता है तो उसे जो है क्या कहते हैं, कंजप्टिव इरिगेशन रिक्वायरमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं उसे, कंजप्टिव इरिगेशन रिक्वायरमेंट कहते हैं। 128 का सी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपका 129 नंबर क्वेश्चन दिया है। 129 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि in the gravity dam, gravity dam में क्या होता है, जो इनर्शिया फोर्स होता है, क्या होता है ग्रेविटी डैम में जो इनर्शिया फोर्स होता है वो एक्ट कार्य करता है in the direction opposite to the acceleration imparted by the earthquake force and is equal to the product of the mass and the acceleration. क्या दिया हुआ है, कह रहा है ग्रेविटी डैम में ऐसा कौन सा फोर्स होता है जो हम एक्ट कर, एक्ट कार्य करता है वो direction opposite to the acceleration imparted by the earthquake force and is equal to the product of the mass, product of the mass and acceleration. तो क्या होता है, करेक्ट आंसर आपका ये हो जाएगा, इनर्शिया फोर्स होता है। क्या होता है, इनर्शिया फोर्स होता है।
130 नंबर क्वेश्चन दिया है, क्या दिया है, कह रहा है ए क्या है इसमें, is an irrigation structure constructed. क्या दिया है कि इसमें से कौन सा ऐसा इरिगेशन स्ट्रक्चर है जो कि हम क्या करते हैं, कंस्ट्रक्ट करते हैं, निर्माण करते हैं across the canal of the lower down its water level, इसके वाटर लेवल को लोअर डाउन नीचे करने के लिए, and destroy the surplus energy, surplus energy को डिस्ट्रॉय करने के लिए liberated from the falling water which may otherwise scour the bed and the bank of the canal. तो क्या होता है, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर ए, कैनाल फॉल्स कहते हैं। जो कैनाल फॉल्स होता है वो इरिगेशन स्ट्रक्चर का ऐसा मतलब इरिगेशन स्ट्रक्चर होता है जिसका हम निर्माण करते हैं, किस लिए करते हैं, अक्रॉस द कैनाल, कैनाल के ऊपर करते हैं, जो कि lower down, lower down its water level, इसके वाटर लेवल क्या करता है, नीचे कर देता है एंड डिस्ट्रॉय कर देता है सरप्लस एनर्जी को, जो कि क्या होता है, लिबरेटेड होता है। किससे लिबरेटेड होता है, from the falling water which may otherwise scour the bed and the bank of the canal. यानी क्या हो जाएगा आपका 130 का ए वाला आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 131 नंबर क्वेश्चन दिया है। 131 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि in the gravity dam, gravity dam में क्या होता है, जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है अगेंस्ट द ओवरटर्निंग, ओवरटर्निंग के केस में is not be less than, कम नहीं होना चाहिए, किससे कम नहीं होना चाहिए, 1.5 से। ग्रेविटी डैम में जो फैक्टर ऑफ सेफ्टी होता है ओवरटर्निंग के केस में क्या होना चाहिए, डेढ़ से यानी 1.5 से कम नहीं होना चाहिए। 131 का बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। 132 नंबर क्वेश्चन दिया है, तो 132 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है इन द रिजर्वायर, रिजर्वायर में क्या होता है, volume of water below the minimum pool level is known as, क्या कहलाता है उसको, डेड स्टोरेज कहते हैं। ये वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। फिर से क्वेश्चन को देखिए, कह रहा है रिजर्वायर में वॉल्यूम ऑफ वाटर, वाटर का जो वॉल्यूम होता है below the minimum pool level, minimum pool level के नीचे वॉल्यूम ऑफ द वाटर जो होता है वो क्या होता है, वो डेड स्टोरेज कहलाता है। 132 का ए वाला आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद one thirty, thirty three number question दिया है, तो 133 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि evaporation is determined experimentally using, कह रहा है क्या कि जो इवापोरेशन होता है उसको अगर हम एक्सपेरिमेंटली रूप से यूज देखा जाए तो ज्ञात करने के लिए किसका यूज करते हैं, तो करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा। एन ओपन पैन, क्या दिया है, किसी ओपन, एक ओपन पैन के, के माध्यम से क्या करते हैं, इवापोरेशन को हम ज्ञात करते हैं। 133 का ए वाला आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद 134 नंबर क्वेश्चन दिया है। 134 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि the total angle of deflection of a transition curve is, कह रहा है ट्रांजिशन कर्व का जो टोटल एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन होता है वो कितना होता है, वो होता है स्पाइरल एंगल अपान में 3 होता है। क्या होता है, स्पाइरल एंगल बाय 3 होता है। 134 का सी वाला आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद आपका 135 नंबर क्वेश्चन दिया है। 135 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि perpendicular offsets from the junction of a of a transition curve and the circular curve to the tangent is equal to, क्या दिया है? अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है perpendicular offset from the junction of a transition curve and the circular curve to the tangent of tangent is equal to किसके इक्वल होता है? तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा B point five into shift, यानी पॉइंट फाइव इंटू शिफ्ट के इक्वल होता है। बी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद one thirty six number question दिया है। One thirty six number question में क्या कह रहा है? कह रहा है कि इन द फोटोग्राफिक सर्वेइंग, यानी फोटोग्राफिक सर्वेइंग में जो bisectors of an angle between the line joining the plumb point and the principal point intersect the ground and the picture plans at I and small I respectively called. क्या कह रहा है? अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि फोटोग्राफिक सर्वेइंग में जो बाइसेक्टर्स होते हैं किसके, of an angle between the line joining the plumb point और प्रिंसिपल पॉइंट, यानी प्लम पॉइंट और प्रिंसिपल पॉइंट को जोड़ने वाली जो लाइनें होती हैं उनके बीच के जो एंगल के बाइसेक्टर्स होते हैं उनको क्या कह रहा है? कह रहा है कि वो इंटरसेक्ट करते हैं the ground and picture plan को। वो क्या दिया हुआ क्रमशः एक कैपिटल आई है, दूसरा क्या है स्मॉल आई है। तो इस रूप से हम इसको डिनोट करते हैं। तो कह रहा है बताना है कि इसे क्या कहते हैं, क्या कहते हैं इसको? is called कहलाता है। क्या कहलाता है? ये आइसो सेंटर कहलाता है। सी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा। One thirty eight number question दिया है। कह रहा है कि which of the following is Reeve formula is to be used for the fluid estimation. Fluid estimation के लिए जो रीव फार्मूला होता है इसमें से कौन सा फार्मूला है? तो करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा। क्यू बराबर होता है सी एम पे पावर दो बटा तीन। क्या होता है? क्यू बराबर होता है सी एम पे पावर दो बटा तीन। एक सौ अड़तीस का ए वाला आंसर क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका one thirty nine number question दिया है। One thirty nine number question कह रहा है कि वह फार्मूला बताइए, क्या फार्मूला होता है? इज क्या होता है अप्लीकेबल, किसके लिए अप्लीकेबल होता है? Only for six to fifteen metre span T bridge, T bridge के लिए दिया हुआ है। वेयर क्या दिया है? डब्लू क्या है? टोटल वेट है जो कि केजी पर मीटर स्क्वायर में दिया है। और एल क्या है? एल जो है क्लियर स्पैन इन मीटर में है। तो फार्मूला बताना है कि वह फार्मूला जो कि अप्लीकेबल होता है किसके लिए, छः से लेकर के फिफ्टीन मीटर स्पैन के लिए। तो क्या होता है? करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा। डब्लू बराबर होता है चार सौ पंद्रह प्लस अस्सी इंटू एल होता है। क्या होता है? डब्लू बराबर चार सौ पंद्रह प्लस अस्सी इंटू एल होता है। वन थर्टी नाइन का ए वाला आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद वन फोर्टी नंबर क्वेश्चन दिया है। वन फोर्टी नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि when a spur of short length is taken perpendicular to the bank, क्या दिया है? कह रहा है कि जब एक spur of short length, short length का जो कोई स्पर होता है is taken perpendicular to the bank, it only deflect, क्या होता है? यह समानता डिफ्लेक्ट होता है flow locally, hence इट इज कॉल्ड, यह कहलाता है, क्या कहलाता है इसको? डिफ्लेक्टिंग इस पर कहते हैं। आपका 140 का सी वाला आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका 141 नंबर क्वेश्चन दिया है, कह रहा है जो क्रिटिकल पथ होता है वो क्या होता है? इज ऑलवेज लॉन्गेस्ट। जो क्रिटिकल पथ होता है हमेशा क्या होता है? वो लॉन्गेस्ट होता है। 141 का ए वाला आंसर क्या हो जाएगा आपका? करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका 142 नंबर क्वेश्चन दिया है। 142 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है जो grader is used mainly for, जो ग्रेडर होता है वो सामान्यतः हम यूज़ करते हैं, क्यों यूज़ करते हैं? तो फिनिशिंग के लिए यूज़ करते हैं, शेपिंग के लिए यूज़ करते हैं और ट्रिमिंग के लिए करते हैं। यानी फिनिशिंग, शेपिंग और ट्रिमिंग तीनों के लिए यूज़ करते हैं। करेक्ट आंसर आपका डी वाला यहाँ पर सही हो जाएगा। इसके बाद आपका 143 नंबर क्वेश्चन दिया है। 143 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है the process of incorporate incorporating changes, क्या दिया है? The process of incorporating changes and rescheduling और रिप्लानिंग इज कॉल्ड, क्या कहलाता है? तो अपडेटिंग कहलाता है ये। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? सी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद 144 नंबर क्वेश्चन दिया। 144 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है? कह रहा है which of the following excavator is most suitable for the digging under the water. क्या कह रहा है? वाटर के अंतर्गत डिगिंग करने के लिए, खुदाई करने के लिए सबसे मोस्ट सुटेबल एक्सकेवेटर क्या होता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर ए, उसको ड्रैग लाइन कहते हैं। क्या कहते हैं? ड्रैग लाइन कहते हैं। 144 का ए वाला आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपका 145 नंबर क्वेश्चन दिया है। तो 145 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है? कह रहा है the square root of the ratio of moment of inertia and cross section of its cross sectional area is called, क्या कहलाता है उसको? जो है रेडियस ऑफ गायरेशन कहते हैं। ये छोटा छोटा बच्चा भी जानता होगा इसके बारे में। तो 145 का आपका डी वाला आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपका 146 नंबर क्वेश्चन दिया है। तो 146 नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है? कह रहा है कि the special investigation should be carried out for the bridge having the following features as per IRC recommendation the minimum length of the approach at the end of the bridge is, क्या दिया हुआ है? कह रहा है कि special investigation should be carried out for bridge, bridge के लिए जो किया गया है उसमें कह रहा है कि आईआरसी रिकमेंडेशन के अनुसार minimum length of approaches, approach का मिनिमम लेंथ बताना है कहाँ पर, at the end of the bridge, bridge के एंड पर कितना होता है। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, 15 मीटर होता है। कितना होता है? 15 मीटर होता है। 146 का सी वाला आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपका 147 नंबर क्वेश्चन दिया है। 147 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है the point of contraflexure occurs in. कह रहा है कि पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर जो होता है वो क्या होता है, अकर्स कार्य करता है, किस बीम में काम करता है। करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, ओवर हैंगिंग ब्रिज में काम करता है। किसमें, ओवर हैंगिंग बीम में कार्य करता है। 147 का सी वाला आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका 148 नंबर क्वेश्चन दिया है। 148 नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि bridge whose flooring is supported और suspended at the bottom of the super structure is called. क्या दिया है, अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि वह ब्रिज बताइए हुज फ्लोरिंग जिसकी जो फर्श होती है इज क्या होती है, सपोर्टेड होती है और सस्पेंडेड होती है at the bottom of the super structure, super structure के बॉटम पर, तो उस ब्रिज को क्या कहते हैं। करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर बी हो जाएगा। उसको क्या कहते हैं, ट्रफ ब्रिज कहते हैं। क्या कहते हैं उसे, ट्रफ ब्रिज कहते हैं। 148 का बी वाला आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपका 149 नंबर क्वेश्चन दिया है। 149 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि the section modulus of hollow circular, hollow circular section having the external dia capital D है, इंटरनल डाया स्मॉल डी है। क्या कह रहा है कि सेक्शन मॉडुलस बताना है हॉलो सर्कुलर सेक्शन का कितना होता है। करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, पाई डी पे power four minus small D पे power four upon thirty two into D होता है। क्या होता है, पाई कोष्टक में कैपिटल डी पे पावर फोर और उसके बाद small D power four minus में होता है, अपान में क्या होता है थर्टी टू इंटू डी होता है। तो वन फोर्टी नाइन का सी वाला आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आपका वन फिफ्टी नंबर क्वेश्चन दिया है। वन फिफ्टी नंबर क्वेश्चन में कह रहा है कि the maximum bending moment due to a train of wheel load on a simply supported girder. क्या दिया है, किसी सिंपली सपोर्टेड गर्डर पर जो व्हील लोड का, किसी ट्रेन का जो व्हील लोड के कारण क्या होता है, जो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट आता है वो क्या होता है, तो always occurs under a wheel load. कहाँ कार्य करता है, हमेशा व्हील लोड के अंतर, अंतर्गत जो है वहीं पर कार्य करता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका, बी वाला आंसर यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इस प्रकार से हम लोगों ने इस वीडियो में दिए गए क्वेश्चन को अच्छे से डिस्कस कर लिया है। आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। थैंक यू, धन्यवाद।